किसी का सिर कट जाए और वो फिर भी एक साल से ज्यादा वक्त तक के लिए जिंदा रहे। ये बात सुनकर लगता है कि मानो पूरी तरह से झूठ है और आपको कोई बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन माइक नाम के एक मुर्गे की ऐसी ही कहानी है और ये पूरी तरह से सच्ची है। मिरेकल माइक के नाम से फेमस इस मुर्गे की कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि बिना सिर के भी वो करीब अठारह महीनों तक जिंदा रहा था। माइक कोलोराडो में फ्रूटा में लॉर्ड ओल्सेन के फार्म पर रहता था और वहाँ उसके साथ साथ अन्य जानवर व मुर्गे मुर्गियां भी रहते थे। फार्म पर अपनी पत्नी के साथ लॉर्ड ने कुछ मुर्गों को काटने के लिए अलग किया, जिनमें से एक माइक भी था। माइक उस वक्त साढ़े पाँच महीने का था जब लॉर्ड ने उसका सिर काटकर अलग कर दिया था। कहानी में ट्विस्ट तो तब आया जब लॉर्ड ने उस बिना सिर के मुर्गे को भागते हुआ देखा। इसके बाद उसने मुर्गे को एक बॉक्स में बंद कर दिया। अगली सुबह जब लॉर्ड ने बॉक्स चेक किया तो उनके होश उड़ गए, क्योंकि हैरानी की बात यह थी कि मुर्गा अब भी जिंदा था। ये खबर पूरे अमेरिका में ऐसी फैली कि साल्ट सिटी के यूटा विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने कई मुर्गों के सिर सिर्फ ये जानने के लिए काटे दिए थे कि वो बिना सिर के जिंदा रहते हैं या नहीं, लेकिन कोई भी मिरेकल माइक के जैसे जिंदा नहीं बच पाया था। मौत को मात देने वाले इस मुर्गे को इसी वजह से लोगों ने मिरेकल माइक का नाम दिया था। जिस समय माइक का सिर काटा गया था उस वक्त उसके गले की नस नहीं कटी थी, साथ ही उसके कान और दिमाग से जुड़ी कई नसें भी बच गईं। यही वजह थी कि माइक की जान बच गई। जब माइक की जान बच गई तो फार्म के मालिक को उस पर तरस आया और उसने माइक का ख्याल रखने का फैसला किया। माइक को ड्रॉपर की मदद से जूस दिया जाता था और उसके फूड पाइप को सिरिंज से साफ किया जाता था ताकि माइक का गला ना चोक हो। करीब 18 महीनों तक बिना सिर के जीने वाले इस खास मुर्गे की उन्नीस सौ सैंतालीस में मौत हो गई थी। मौत की वजह ये बताई गई कि एक बार जब लॉर्ड ने माइक को जूस दिया तब वह उसकी फूड पाइप को साफ करना भूल गए, जिस वजह से दम घुटने के कारण मिरेकल माइक की मौत हो गई। माइक अपनी मौत से पहले इतना पॉपुलर हो गया था कि लॉर्ड ओल्सेन ने उसे देखने के लिए टिकट लगा दिया था। 1945 के समय में लॉर्ड 4500 डॉलर हर महीने कमाते थे। आज भी फ्रूटा में हर साल माइक की याद में हेडलेस चिकन फेस्टिवल मनाया जाता है। इस फेस्टिवल में बहुत से लोग जमा होते हैं।